पद्मश्री से सम्मानित देश के जाने माने सर्जन डॉक्टर नरेंद्र प्रसाद का निधन हो गया है। नमस्कार, मैं हूं राजीव रंजन और आप देख रहे हैं जनादेश न्यूज। पद्मश्री से सम्मानित देश के जाने माने सर्जन डॉक्टर नरेंद्र प्रसाद का निधन हो गया है। तो बड़ी खबर हम आपको राजधानी पटना से बता रहे हैं, जहां देश के जाने माने सर्जन डॉक्टर नरेंद्र प्रसाद ने आज पटना स्थित अपने आवास पर इक्यानवे वर्ष की आयु में उन्होंने अंतिम सांस ली है। उनके सुपुत्र डॉक्टर आलोक अभिजीत ने इस बात की जानकारी दी है। आपको बताते चले कि उनके सुपुत्र डॉक्टर आलोक अभिजीत भी प्रसिद्ध लेप्रोस्कोपिक सर्जन हैं। वहीं बिहार के फेमस वरीय सर्जन और इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर सहजानंद प्रसाद सिंह ने कहा कि पूरे देश में डॉक्टर नरेंद्र प्रसाद जैसे विद्वान सर्जन बहुत कम हुए। मेडिकल काउंसिल के वह मेंबर भी थे और बिहार मेडिकल काउंसिल के अध्यक्ष रहे। बिहार आईएमए के प्रेसिडेंट भी रहे और उनके तरह का सर्जन होना काफी मुश्किल था। आपको हम बता देते हैं कि डॉक्टर नरेंद्र प्रसाद मूल रूप से नालंदा जिले के बिहार शरीफ प्रखंड अंतर्गत तिउरी गांव के रहने वाले थे। शायद आप लोग भी जानते होंगे कि वही तिउरी गांव में मेरा भी घर है और उसी गांव में मैं भी पैदा हुआ हूं। मुझे गर्व है कि मैं उस गांव में पैदा लिया, उस मिट्टी में पैदा लिया जहां के पद्मश्री से सम्मानित डॉक्टर नरेंद्र प्रसाद थे। और हमें गर्व होता है, आज भी हमें फक्र होता है कि हम डॉक्टर नरेंद्र प्रसाद की धरती से हैं, हम डॉक्टर नरेंद्र प्रसाद के गांव से हैं। लेकिन आज दुख के साथ सूचित करना पड़ रहा है आप लोगों को कि हमने आज एक कोहिनूर को खो दिया। नालंदा ही नहीं बल्कि पूरा देश, पूरा बिहार ही नहीं बल्कि पूरे देश ने एक कोहिनूर को खो दिया, जो शायद इस जन्म में पूरा नहीं किया जा सकता है। और पूरे देश में ये एक अपूरणीय क्षति है। डॉक्टर नरेंद्र प्रसाद ने इक्यानवे वर्ष की उम्र में अंतिम सांस ली है। अक्सर वो अपना गांव भी आया करते थे। इसके अगले वीडियो में हम गांव के लोगों को भी आपको सुनाएंगे कि गांव के लोग आखिर कितने दुखी हैं, जबकि पूरा देश उनके जाने पर शोक मना रहा है। जगह जगह से उनके नाम पर शोक संदेश आ रहे हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, डिप्टी सीएम विजय सिन्हा के अलावा सम्राट चौधरी ने भी उनके निधन पर शोक व्यक्त किया है। तो बड़ी खबर हम आपको राजधानी पटना से बता रहे हैं। प्रसिद्ध सर्जन पद्मश्री से सम्मानित डॉक्टर नरेंद्र प्रसाद का निधन हो गया है और निधन के बाद पूरे देश में शोक की लहर दौड़ गई है।